aam aadmi party के वरिष्ठ नेता और कैबिनेट मंत्री saurabh bhardwaj इस वक्त बातचीत के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। सौरभ, कल जिस तरीके से Arvind Kejriwal को बुलाया गया, उन्होंने ये भी कहा कि वो जाएंगे भी सवालों का जवाब देने के लिए। aam aadmi party के विधायकों की जो मीटिंग चल रही थी अभी थोड़ी देर पहले तक, क्या रहा उस मीटिंग में? क्या आप इस रणनीति पर काम कर रहे हैं कि किस तरीके से सड़क पर उतरना है, विरोध करना है, क्या रहा इसका मकसद?
कोई रणनीति नहीं। देखिए, आपके राष्ट्रीय संयोजक को गिरफ्तार करने की तैयारी हो रही है, मुख्यमंत्री हैं, चिंता तो होती है, तो विधायक अपनी चिंता से मुख्यमंत्री जी के यहाँ या दिल्ली के संयोजक के यहाँ जा रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि बड़ा संकट है। इस तरह की कोई तैयारी जो है पार्टी नहीं कर रही है। पार्टी शांतिपूर्ण तरीके से अरविंद जी को जो है यहाँ से रवाना करेगी और अरविंद जी जाएंगे, जो सवाल है उनके जवाब देंगे।
जिस तरीके से बयान सुबह से आप नेताओं के आ रहे हैं, आप भी बात कर रहे हैं, आपको कहीं ना कहीं लगता है कि गिरफ्तारी हो सकती है Arvind Kejriwal की जब कल सीबीआई ने बुलाया उसके बाद?
देखिए, aam aadmi party तो बहुत छोटी पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी कहती है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। प्रधानमंत्री जी खुद कहते हैं कि वो दुनिया के सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री हैं। ऐसा क्या हो गया कि इतने बड़े प्रधानमंत्री को इतनी छोटी पार्टी से कष्ट होना शुरू हो गया। उनको Arvind Kejriwal से इतना संकट हो गया कि आज वो Arvind Kejriwal के सब नेताओं को गिरफ्तार करते जा रहे हैं, पार्टी को नष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों ऐसा है? शायद ऐसा है कि अगर किसी को डर, किसी के नाम से डर प्रधानमंत्री जी को है तो वो Arvind Kejriwal की राजनीति से डर है। और इसलिए अब कोशिश ये है कि सारी तैयारी कर ली, चुनाव लड़ लिए, दिल्ली में बार बार भारतीय जनता पार्टी हारती है, ऑपरेशन लोटस भी ट्राई कर लिया, विधायकों पे मुकदमे भी कर लिए, और दिल्ली की सरकार वैसी की वैसी है। तो अब एक ही तरीका बचा है कि मुख्यमंत्री को साल छह महीने अंदर रखा जाए और उनके पीछे से इस सरकार को गिराया जाए, इस पार्टी को नष्ट किया जाए।
जब मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी हुई तभी से Arvind Kejriwal और aam aadmi party इस कवायद में जुड़ गई कि विपक्षी नेताओं को एक साथ जोड़ दिया जाए और ये आरोप जो आप लगा रहे हैं कि जांच एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है, इसके खिलाफ आवाज़ उठाई जाए। अब जब खुद Arvind Kejriwal को सीबीआई बुला रही है, उन तक जांच की आंच पहुंच गई है, तो अब क्या आपको नजर आती है कि वो विपक्षी एकता एक साथ होनी चाहिए? आपको फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं, कोई सपोर्ट मिल रहा है, या आगे आप इस पर काम कर रहे हैं, लोगों को जोड़ने की कोशिश करेंगे?
देखिए, जब जब हमने लड़ाई लड़ी है, विपक्ष के कई नेता हमारे साथ आए हैं। जब एलजी साहब के खिलाफ हम लोग उनके घर में धरने पे बैठे तो विपक्ष के बड़े-बड़े नेता, कई मुख्यमंत्री अरविंद जी के समर्थन में आए। अब भी मुझे पता चला है कि कई विपक्षी नेताओं के, कई विपक्षी मुख्यमंत्रियों के फ़ोन जो हैं अरविंद जी के पास आए हैं, संजय जी के पास आए हैं। उन्होंने इस चीज़ की चिंता जताई है, गुस्सा जताया है कि केंद्र सरकार जो कर रही है वो पूरी तरीके से गैरकानूनी है। और मुझे लगता है कि ये प्रधानमंत्री जी के लिए भी जो है कोई अच्छी खबर नहीं है। इससे उनकी जो भी लोगों के मन में छवि थी वो नीचे आएगी।
एक आखिरी सवाल, कल के लिए क्या बड़ी तैयारी है? क्या Arvind Kejriwal राजघाट जा रहे हैं जैसे मनीष सिसोदिया जाते थे, या aam aadmi party का बड़ा विरोध प्रदर्शन देखने को मिलेगा? क्या तैयारियां अभी फिलहाल पार्टी कर रही है कल
कोई तैयारी नहीं है। अरविंद जी जैसे सामान्यतः पूछताछ है, पूछताछ में जाएंगे, कोई तैयारी नहीं है।
बातचीत के लिए? तो saurabh bhardwaj सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि सामान्य तौर पर जिस तरीके से वो सीबीआई के जांच सवालों का जवाब देने के लिए जाएंगे, कुछ उसी तरीके से उनको जाना है और फिलहाल कोई तैयारी इसको लेकर पार्टी नहीं कर रही है। कैमरा मनोज कुमार के साथ दीपक सिंह रावत, ABP news, Delhi.